तो दोस्तों अगर आपका भी cooler plastic का है और उसमें current आ रहा है बट आप यह कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं कि plastic cooler में आ रहा current earth वाली current है या एसी वाला current है, तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिस तरीके से आप 100% कंफर्म कर पाएंगे कि आपके plastic cooler में आ रहा current earth वाली है या एसी वाला है। और इसके साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि plastic cooler earth क्यों लेता है और plastic cooler में आ रहे अर्थ को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel electrical search. तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि plastic cooler में current नहीं आ सकता, दोस्तों plastic cooler में भी current आ सकता है, बट दोस्तों plastic cooler में अर्थ वाली प्रॉब्लम ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि plastic cooler earth क्यों लेता है और उसके बाद आपको बताएंगे कि आपके plastic cooler में आ रहा current earth वाली current है या एसी वाला current है, और इसके बाद आपको आपके plastic cooler में आ रहे अर्थ को आप किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों जैसे कि आपका cooler fan का मोटर चलता है तो उस समय क्या होता है, आपका फैन का मोटर एक मैग्नेट जनरेट करता है और कभी-कभी दोस्तों आपका मोटर अर्थ लेने लगता है। और दोस्तों मोटर आपका cooler plastic के होने के कारण आपका जो मोटर होता है उसे अर्थ नहीं मिल पाता ज़मीन से। तो दोस्तों उस कंडीशन में जो मोटर से जो अर्थ बनता है वह आपके cooler के बॉडी में चला जाता है। वह ऐसे आता है कि इसमें मोटर के साथ फ्रेम लगा हुआ होता है, आप देख सकते हैं लोहे का फ्रेम सीधे आपके plastic की बॉडी में लगा हुआ होता है। तो दोस्तों आपका cooler तो plastic है बट अर्थ आपके बॉडी में कैसे जाता है? तो दोस्तों वो क्या होता है कि इसका जो पार्ट होता है उसमें धूल कण मैल बैठ जाते हैं और उसी धूल में आपका जो cooler का पार्ट होता है उसमें नमी आ जाता है और उसी नमी के जरिए दोस्तों आप टेस्टर से चेक करते हैं तो आपका cooler का किसी किसी पार्ट में कहीं कहीं पर आपको टेस्टर ग्लो करता हुआ आपको दिखाई देता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपका जो cooler का मोटर होता है वह अर्थ लेता है। तो दोस्तों और इसके अलावा दोस्तों आपका जो cooler में जो वाटर पंप आप यूज करते हैं, तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं हम cooler में वाटर पंप यूज करते हैं और उसमें भी कॉइल होता है। और दोस्तों जब हमारा वाटर पंप चलता है तो वह भी एक मैग्नेट जनरेट करता है और कभी-कभी वाटर पंप भी अर्थ लेने लग जाता है और cooler plastic का होने के कारण आपका मोटर को अर्थ ज़मीन से नहीं मिल पाता, जिस कारण से क्या होता है जो मोटर का अर्थ पैदा होता है, अर्थ उसको मिलता है वह नहीं मिल पाता है। तो क्या होता है यहाँ का जो पानी में डूबा हुआ रहता है, यहाँ से आपका जो टैंक होता है इस cooler का, उसमें धूल मैल बैठा हुआ रहता है और एक परत सा गीली परत जैसा बन जाता है और जिस कारण से जहाँ जहाँ तक आपका cooler के जो बॉडी होता है वहाँ पर परत जमी हुई रहती है धूल कण का, वहाँ तक आप टेस्टर से चेक करते हैं तो आपको उसमें current शो होता हुआ आपको दिखाई देता है, जो कि अर्थ वाली current होता है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आपका जो प्लास्टिक का cooler है वह अर्थ क्यों लेता है। अब इसके बाद आपको बताएंगे कि आपका जो cooler का प्लास्टिक का cooler है उसमें आ रही current को आप कैसे पहचान सकते हैं कि वह अर्थ वाली current है या एसी वाला current है। तो इसका दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान और ज़बरदस्त तरीका बताने वाला हूं, जिससे आप भी करके पता लगा सकते हैं कि आपका plastic cooler में आ रहा current earth वाली है या एसी वाली है। तो दोस्तों अगर आपका cooler लोहे या टीन का है तो आप ये वाला video देख सकते हैं, इसमें मैंने आपको बताया कि cooler में current आने के कई सारे कारण हो सकते हैं। इसका लिंक आपको ऊपर लाइव बटन में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो plastic cooler है उसमें current आ रहा है या अर्थ ले रहा है तो आपको कैसे कंफर्म करना है, तो उसके लिए आपको एक स्विच बोर्ड की आवश्यकता होगा। आप चाहे तो अपने घर में जो स्विच बोर्ड है उसका यूज कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसमें टेस्टर को आपको लगा कर देखना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं टेस्टर इसमें ग्लो कर रहा है, तो आपको ध्यान देना है कि टेस्टर यहाँ पर कितना ग्लो कर रहा है। जब यहाँ एसी वोल्ट में आप लगाए हैं तो आपका टेस्टर कितना ग्लो कर रहा है, आपको इस बात को ध्यान देना है। और उसके बाद आपको आपके cooler में जहाँ पर current आ रहा है, जहाँ पर अर्थ शो हो रहा है, वहाँ पर आपको टच करके देखना है और आपको दोनों में दोनों में अनुमान लगाना है कि आपने जब स्विच बोर्ड में टच किए थे टेस्टर को तो कितना ग्लो कर रहा था, और जब आप cooler की बॉडी में टच कर रहे हैं तो कितना ग्लो कर रहा है। अगर cooler की बॉडी में टच करने पर स्विच बोर्ड के मुकाबले कम ग्लो कर रहा है तो यह अर्थ वाली current हो सकता है, मगर इसमें कंफर्म नहीं होता। तो दोस्तों कंफर्म करने के लिए हम आपको दूसरा तरीका बताने वाले हैं, जिस तरीके से आप हंड्रेड परसेंट कंफर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, अपने पैर में कोई भी फुटवेयर पहन लेना है और यहाँ पर स्विच बोर्ड में चेक करके देखना है। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर फुटवेयर लगाए हैं और टेस्टर ग्लो कर रहा है। अब हम नंगे पैर खड़े हो जाते हैं, नंगे पैर यहाँ ज़मीन में, और यहाँ पर टेस्टर चेक करते हैं तो यहाँ पर भी हमारा टेस्टर ग्लो कर रहा है। यानी कि दोस्तों शॉर्टकट में कहा जाए तो जो एसी current होता है, जो फुल current होता है, वहाँ पर हम चप चप्पल या जूते जो भी हैं हम पहनकर अगर चेक करते हैं तो दोनों कंडीशन में हमारा टेस्टर ग्लो करता है। हम नंगे पैर खड़े होंगे फिर भी हमारा टेस्टर ग्लो करेगा, और कोई फुटवेयर पहने रहेंगे फिर भी हमारा टेस्टर ग्लो करेगा। बट दोस्तों जो अर्थ वाली current होता है उसमें ऐसा नहीं होता। जब आप बिना किसी फुटवेयर के आप अपने cooler में आ रही current को चेक करते हैं जो अर्थ है उसे, तो आपका टेस्टर ग्लो करेगा। तो ग्लो तो करेगा दोस्तों, बट यहाँ पर आपका टेस्टर कम ग्लो करेगा अगर अर्थ वाली current रहेगा तो।
और यदि आप दोस्तों अपने पैर में कोई जूते चप्पल या फुटवेयर किसी भी प्रकार का आप पहनकर टेस्टर से चेक करेंगे जहां पर current आ रहा है आपके cooler के बॉडी में, तो आपका टेस्टर ग्लो नहीं करेगा। वह इसलिए कि आपका जो cooler में आ रही current earth वाली है, क्योंकि दोस्तों जो अर्थ वाली current होता है उसे आप फुटवेयर पहनकर चेक करेंगे तो आपका टेस्टर ग्लो नहीं करेगा, और अगर आप नंगे पैर खड़े होकर चेक करेंगे तो आपका टेस्टर ग्लो करेगा, बट बहुत ही कम ग्लो करेगा। तो इस तरह से आप कंफर्म कर सकते हैं कि आपका plastic cooler में आ रहा current earth वाली है या एसी वाली है। तो दोस्तों इस तरह से हमने आपको तरीका बता दिया है, इस तरह से आप जरूर चेक कीजिएगा। अगर आपका plastic cooler में current आ रहा है या अर्थ ले रहा है तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर आपका plastic cooler में अर्थ ले रहा है तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों क्या होता है कि cooler की जो अधिकतर प्रॉब्लम आता है अर्थ लेने की, तो यहाँ पर जो पट्टियाँ लगा हुआ होता है वहाँ पर अधिक देखने को मिलता है। वह होता ऐसा है कि यहाँ पर धूल कण मैल बैठ जाता है और उसमें नमी आ जाता है, और उस नमी जहाँ तक परत बनी हुई रहती है वहाँ तक आपको अर्थ देखने को मिल जाता है। तो आपको क्या करना है, जहाँ पर जितना धूल कण मैल बैठा हुआ है उसे आपको डिटर्जेंट की मदद से किसी गीले तौलिए से साफ कर लेना है, यानी कि आपको अपने cooler को हमेशा साफ रखना है। अगर आप सूखा रखेंगे तो इसमें नमी नहीं आएगा, और नमी नहीं आएगा तो इसमें अर्थ भी नहीं आएगा। और दोस्तों दूसरा तरीका यह है कि आपको इस प्रकार से कॉपर का वायर ले लेना है। तो दोस्तों बेस्ट तो वही होगा जो मैंने आपको पहला तरीका बताया हूँ, या ये जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, या जो लोहे का cooler होता है उसमें उसके लिए बेस्ट होता है। तो दोस्तों अगर चाहे तो आप इस तरीके को भी यहाँ पर आजमा सकते हैं। तो जहाँ तक आपका प्लास्टिक का cooler में नीचे की सतह में जहाँ तक current आ रहा है, यानी कि अर्थ आ रहा है, वहाँ पर आपको इस वायर को अटैच कर देना है। जहाँ पर अर्थ, जहाँ तक अर्थ ले रहा है वहाँ पर अटैच कर देना है। और वायर की दूसरे सिरे को आपको क्या करना है, जमीन के नीचे तल में तल में यहाँ पर आपको जो cooler का स्टैंड होता है उसके नीचे दबा देना है। इससे क्या होगा कि cooler में आ रहा अर्थ को नीचे जमीन में पास हो जाएगा, जिससे कि आपका cooler earth नहीं लेगा। दोस्तों इस तरह से आप अपने कूलर, plastic cooler में आ रही अर्थ को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको इस video में दी गई जानकारी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो दोस्तों तो प्लीज video को लाइक कर दीजिएगा, और इसी तरह का वीडियो और भी देखना चाहते हैं हमारे चैनल में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नई रिपेयरिंग वीडियो के साथ और इलेक्ट्रिकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।